नमस्कार प्रिय विद्यार्थियों, रख हौसला वो मंजर भी आएगा, रख हौसला वो मंजर भी आएगा, प्यासे के पास समंदर भी आएगा। थक कर ना बैठ ए मंजिल के मुसाफिर, थक कर ना बैठ ए मंजिल के मुसाफिर, तुझे मंजिल भी मिलेगी और मिलने का मजा भी आएगा। तो दोस्तों, कभी हमें भी जीवन में हार नहीं माननी चाहिए, कभी भी हमें प्रयास करना चाहिए, हमेशा रेगुलर स्टडी करते रहना चाहिए। एक दिन आपको मंजिल अवश्य मिलेगी, आपका जो टारगेट है उसको लेकर चलिए, आपको सफलता एक दिन अवश्य मिलेगी। सिर्फ आपको मेहनत करना है, रेगुलर पढ़ाई करनी है, एक दिन जॉब आपके कदमों में होगी और आपके चेहरे पर खुशी ही खुशी होगी जो आपके चेहरे पर झलक रही होगी। तो दोस्तों, आज हम स्टार्ट करने वाले हैं biology का चैप्टर नंबर वन। तो देखिए, चैप्टर जो नंबर वन था उसमें हमने पढ़ा था इंट्रो पार्ट पढ़ लिया था, उसके बाद में क्लासिफिकेशन पढ़ा और अब हम पढ़ने वाले हैं नामकरण, नोमेनक्लेचर। भाई जीव जंतुओं का किस तरीके से नोमेनक्लेचर किया जाता है, नामकरण किया जाता है, तो उसको आज हम आपको पढ़ाने वाले हैं और पढ़ने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों, करते हैं स्टार्ट। आज हम क्या पढ़ने वाले हैं भाई? नोमेनक्लेचर। क्या पढ़ने वाले हैं भाई? नोमेनक्लेचर, नामकरण, जिसको बोलते हैं भाई नोमेनक्लेचर। क्या बोलते हैं भाई? नोमेनक्लेचर। इसको हिंदी में क्या बोलते हैं? नामकरण। नामकरण भाई किसका नामकरण पढ़ रहे हैं भाई हम? नामकरण पढ़ रहे हैं हम biology में जीवधारियों का। किसका भाई? जीवधारियों का नामकरण किस तरीके से किया जाता है, किसने प्रारंभ किया नामकरण देना, नामकरण क्यों दिया जाता है या क्यों किया जाता है। तो मैं आपको बता दूं कि जो नामकरण है वो साइंटिफिक नेम दिया जाता है किसी भी, जैसे मान लीजिए कोई पौधा है या फिर कोई जंतु है, उसका स्थानीय भाषा में नाम अलग हो सकता है, इंग्लिश में नाम अलग हो सकता है, लेकिन जो साइंटिफिक जो नाम है वो यूनिक होता है। यदि हम वर्ल्ड की बात करें, पूरे संसार में, विश्व में बात करें, तो यदि मान लीजिए मनुष्य है, उसका सारे संसार में साइंटिफिक नेम है वो सिर्फ होमोसेपियंस है। वो क्या है? होमोसेपियंस। सारे संसार में मनुष्य को साइंटिफिक नेम से होमोसेपियन जाना जाता है क्योंकि ये यूनिक नाम होता है। लेकिन जैसे मान लीजिए हम बात करें स्थानीय भाषा में, तो इनको अलग अलग नाम से पुकारा जा सकता है। जैसे कि किसी भी पर्टिकुलर चीज़ की बात करें हम, तो स्थानीय भाषा में अलग अलग अपने स्थान विशेष, जैसे कि मान लीजिए शेखावटी क्षेत्र की बात करें तो वहाँ की जो स्थानीय भाषा है उसके आधार पर अलग अलग नाम होता है। ठीक है, हम बात करते हैं यहाँ पे नामकरण की बात करें अब देखिए गाइस, नामकरण की हम बात करने जा रहे हैं यहाँ पर। तो नामकरण में एक पद्धति थी भाई, क्लासिफिकेशन ले लो या नामकरण ले लो, कोई एक सिस्टमेटिक तरीके से नामकरण किया जाता है, या कोई रूल होते हैं या कोई पद्धति होती है या कोई नियमावली होती है। तो सबसे पहले साइंटिस्ट आए थे कैरोलस लीनियस नाम के वैज्ञानिक, जिन्होंने द्विनाम पद्धति दी। क्या दी भाई? द्विनाम पद्धति। नामकरण की क्या पद्धति थी वो? नामकरण की पद्धति, नामकरण की पद्धति कौन सी थी भाई? द्विनाम पद्धति। क्या थी भाई? देखिए देखिए भाई, द्विनाम पद्धति, आराम से, कोई जल्दीबाजी नहीं है। द्विनाम पद्धति भाई, जो द्विनाम पद्धति थी वो क्या है? ये कितने शब्दों से मिलकर बना है? दो, यानी कि इसमें कितने नाम होने चाहिए? द्विनाम, द्विव प्लस नाम। यानी कि यदि हम कोई भी जंतु का या किसी भी पादप का हम नाम देंगे, उसका नामकरण करेंगे साइंटिफिक तरीके से, वैज्ञानिक तरीके से, तो उसमें कितने पद होंगे या कितने नाम होंगे? दो नाम होंगे। कौन कौन से? तो उससे पहले हम बात करेंगे जो इसके जनक है या इसके जो पिता है वो कौन है। तो इसके पिता है भाई, पिता की बात करें फादर ऑफ nomenclature, यानी कि जो वर्गीकरण दिया था उसके पिता भी कौन थे भाई? कैरोलस लीनियस को ही कहा जाता था। और इसके पिता भी कौन है भाई? द्विनाम पद्धति किसने दी है? कैरोलस लीनियस नाम के साइंटिस्ट ने। किसने दी भाई? कैरोलस लीनियस नाम के साइंटिस्ट थे, उन्होंने द्विनाम पद्धति दी। और इस पद्धति के द्वारा ही जीव जंतु और पेड़ पौधों का नामकरण किया गया वैज्ञानिक तरीके से। तो देखिए गाइस, कैरोलस लीनियस नामक वैज्ञानिक ने कब, सन की बात करें तो सन सत्रह सौ तिरपन में। कब भाई? सत्रह सौ तिरपन ईस्वी में। सत्रह सौ तिरपन ईस्वी में कैरोलस लीनियस नामक वैज्ञानिक ने एक द्विनाम पद्धति दी। नामकरण की कौन सी पद्धति दी भाई? द्विनाम पद्धति दी, जिसके अंतर्गत जो जीवधारी है, पेड़ पौधे और जीव जंतु, उनका नामकरण किया गया। तो इसके कुछ नियम है, जैसे मान लीजिए कोई भी रूल नियम होता है ना, रूल होते हैं, मतलब इसके नामकरण के क्या होते हैं? रूल। भाई इस नियमों को फॉलो करके आप नामकरण दे सकते हैं, ठीक है। और आपको मैंने बता दिया भाई नामकरण क्यों जरूरी है। नामकरण इसलिए जरूरी है क्योंकि मान लीजिए अभी शोध कर रहे हैं वैज्ञानिक, यदि मान लीजिए उसका स्थानीय नाम यहाँ पर अलग है अपने देश में, किसी अदर कंट्री में उस पर्टिकुलर चीज को अलग नाम से पुकारा जाता है, तो साइंटिफिक यदि शोध करते हैं, रिसर्च करते हैं, तो उसको क्या करते हैं, डाटा, उसका डाटा देखते हैं पहले, ठीक है। डाटा देखने में क्या होता है, यदि यूनिक नाम है तो उसका डाटा रिकॉर्ड आ सकता आ जाता है, मतलब कि इसकी वही खोज हो चुकी है, इस तरीके से, इसलिए ये जरूरी है, ठीक है। इसलिए नामकरण क्या है भाई, जरूरी है। बात कर ली यहाँ तक हमने। आप देखते हैं इसके नियम क्या देखते हैं भाई, नियम की बात करते हैं हम। यहाँ तक बात हो गई, द्विनाम पद्धति थी भाई नामकरण की। ये क्या थी भाई? द्विनाम पद्धति। मैं यहाँ पे लिख दूंगा द्विनाम पद्धति, ठीक है भाई। द्विनाम पद्धति तो किसने दी थी? कैरोलस लिनियस ने दी थी सत्रह सौ तिरपन में, ठीक है। अब इसके नियम देखते हैं भाई। पहला नियम, पहला नियम क्या है भाई? जो जीवधारी है या जीव जंतु ले लीजिए या पादप ले लीजिए आप, ठीक है, उनको कितने शब्दों में, यानी कि इसमें होते हैं दो पद। मैं लिखता हूं यहाँ पे जीवधारी, ठीक है, ऑर्गेनिज्म। अब इसमें बात कर की जाए यानी कि एक तो की जाए पादपों की बात, एक की जाए जंतु की बात, तो इनका नाम अलग अलग मतलब नियमावली होती है उनके अंतर्गत किया जाता है। तो ये इसका नाम तो कहता है आई सी बी एन और इसका क्या कहता है आई सी जेड एन। अब भाई ये क्या है? ये एक संस्था है जिसकी नियमावली होती है। तो इसकी फुल फॉर्म देखिए, इसकी फुल फॉर्म है इंटरनेशनल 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 देखिए कोड ऑफ जूलॉजिकल, इसको क्या बोलेंगे? जूलॉजिकल nomenclature, nomenclature, ठीक है। इसकी फुल फॉर्म क्या हो गई भाई? International code of zoological nomenclature. जंतुओं का नाम इस नियमावली के अंतर्गत किया जाता है, I C Z N B N के अंतर्गत किया जाता है। और जो पादप है उन पादपों का किसके अंतर्गत किया जाता है? आई सी बी एन। इसका फुल फॉर्म देखिए, international international code of international code of, ये लिख देते हैं हम बॉटनिकल बॉटनिकल nomenclature nomenclature. चलिए ये बात हो गई भाई, ये बात हो गई अपनी। देखिए जो पादप है जीवधारी है, तो पादपों का नामकरण किसके अंतर्गत किया जाएगा भाई? I C B N, international code of botanical nomenclature, इस नियमावली के द्वारा इनका नामकरण किया जाएगा। जंतुओं का नामकरण I C Z B N, I C J I C Z N international code of zoological nomenclature के द्वारा किया जाएगा। यहाँ तक बात आए समझ में? चलिए आगे चलते हैं। अब करते हैं हम नियमों की बात। किसकी बात करते हैं भाई? नियमों की बात करते हैं। देखिए देखिए भाई, नियमों की देखिए भाई बात, मैं लिखता हूँ यहाँ पे नियम। भाई पहला नियम क्या है देखिए, पहला नियम क्या है भाई देखिए, जीवधारी, ये हम बात करें दोनों की, जीवधारी का नाम दो पदों में लिखते हैं, दो पदों में, दो पदों में लिखते हैं भाई, दो पदों में लिखते हैं। पहला पद क्या हो गया भाई? पहला पद, पहला पद क्या हो जाएगा भाई? पहला पद हो गया इसका वंश का, क्या हो जाएगा? वंश का। दूसरा पद क्या हो गया भाई? देखिए दूसरा पद, दूसरा पद क्या हो गया भाई? जाति का। क्या हो गया भाई? जाति का। यानी कि जीवधारी की पहले वंश लिखेंगे फिर जाति लिखेंगे। इसको बोलते हैं जेनेरिक नाम, जेनेरिक नेम, और इसको लिख सकते हैं हम स्पेसीज, स्पेसीज। ठीक है। पहला नियम क्या हो गया भाई? जीवधारी का नाम दो पदों में लिखते हैं। पहला पद हो गया वंश का, दूसरा पद हो गया जाति का, यानी कि जेनेरिक नाम और स्पेसिफिक नाम। ठीक है। दूसरी बात, दूसरा पॉइंट लिखते हैं भाई, वंश का नाम, किसका नाम? वंश का नाम, वंश का नाम, वंश के, यहाँ पे लिखेंगे वंश के नाम का पहला अक्षर, पहला अक्षर कैपिटल लिखेंगे। क्या लिखेंगे भाई? कैपिटल, कैपिटल, कैपिटल लेटर में लिखेंगे भाई, कैपिटल लेटर में लिखेंगे, बड़े अक्षरों में लिखते हैं। पहला जो अक्षर है वो किसमें लिखेंगे? कैपिटल लेटर में लिखते हैं। किसमें लिखते हैं भाई? कैपिटल लेटर में लिखते हैं। दूसरा नियम क्या हो गया? वंश के नाम का पहला अक्षर कैपिटल लेटर में लिखते हैं। अब चलते हैं आगे, तीसरे नियम पर चलते हैं हम। किस नियम पर चलते हैं भाई? तीसरे नियम पर। तीसरा नियम क्या है भाई? तीसरा नियम है जाति का। पहले वंश की बात हो गई, फिर जाति के नाम का पहला अक्षर, पहला अक्षर, जाति के नाम का पहला अक्षर क्या लिखेंगे भाई? स्मॉल, स्मॉल लेटर में, स्मॉल लेटर में लिखते हैं।
देखिए जाति के नाम का पहला अक्षर स्मॉल लेटर में लिखते हैं। ये हो गया अपना तीसरा नियम। देखिए चौथा नियम भाई, देखिए चौथा नियम क्या कहता है भाई, ये हो गया लैटिन भाषा में लिखते हैं। कौन सी भाषा में लिखते हैं? लैटिन भाषा में। नाम कौन सी भाषा में लिखता है भाई? लैटिन भाषा में लिखते हैं। नाम किसमें लिखते हैं भाई? लैटिन भाषा में लिखते हैं। ठीक है, उसके बाद में देखिए पांचवा नियम देखिए भाई, पांचवा नियम क्या है कि वंश और जाति का नाम लिखने के पश्चात क्या लिखेंगे? वंश और जाति का नाम लिखने के पश्चात उस वैज्ञानिक का नाम लिखते हैं जिसने उस जाति की खोज की हो या उसका सबसे पहले प्राचीन मतलब कि वर्तमान नाम दिया हो, जो वर्तमान में जो नाम चल रहा है वो दिया हो, उसको लास्ट में लिख देते हैं। क्या लिख देते हैं भाई? वंश वह जाति के नाम के बाद, वंश वह जाति के नाम के बाद उस वर्किंग विथ या वैज्ञानिक, उस वैज्ञानिक उस वैज्ञानिक का नाम लिख देते हैं, नाम लिख देते हैं जिसने उस जाति की, किस जाति की भाई? उस जाति की, उस जाति की खोज की है, उस जाति की खोज की है या सबसे पहले, या सबसे पहले सबसे पहले प्राचीन नाम दिया है। प्राचीन नहीं आएगा, यहाँ पे आएगा वर्तमान, सॉरी, सबसे पहले क्या दिया है? वर्तमान नाम दिया। यानी कि पांच नियम हो गए। क्या हो गए? वंश और जाति का नाम देने के पश्चात तीसरा मतलब कि जो नाम देते हैं वो किसका देते हैं? उस वैज्ञानिक का नाम देते हैं जिसने या तो उस जाति की सबसे पहले क्या की खोज की हो या फिर उसने सबसे पहले वर्तमान नाम दिया उसका। ठीक है, अब बात करते हैं एग्जाम्पल। क्या करते हैं भाई बात, ये नियम हो गए अपने, और इसका जो जनक है वो भी हो गया फादर कैरोलस लीनियस हो गया। सन की बात करें तो सन सत्रह सौ तिरपन में दी थी। नामकरण की ये पद्धति है जिसका नाम द्विनाम पद्धति है। ठीक है, एग्जाम्पल की बात करते हैं।
देखिए मनुष्य की बात करें हम, किसकी बात करें? मनुष्य की बात करें तो इसका साइंटिफिक नेम क्या होता है? देखिए होमोसेपियन। क्या होता है? होमोसेपियन। ये मैंने लिखा होमोसेपियंस। इसका मनुष्य के वैज्ञानिक नाम क्या हुआ भाई? होमोसेपियंस। तो हमने बात की क्या थी, पहला नियम क्या था भाई? पहला नियम क्या था कि उस पर्टिकुलर पादप या जंतु का है जो नाम है उसका क्या लिखेंगे, पहले वंश लिखेंगे, फिर जाति लिखेंगे और बाद में उस वैज्ञानिक का नाम लिखते हैं जिसने उसकी क्या की थी, खोज, या उसका वर्तमान नाम दिया था। ठीक है, तो जो होमोसेपियंस है इसके लास्ट में और आएगा लेन। ठीक है, तो होमो क्या हुआ यहाँ पे? वंश, जेनेरिक नाम हो गया। ठीक है, ये क्या हो गया? जाति, स्पेसीज नाम, और ये उस साइंटिस्ट का नाम हो गया जिसने इसकी क्या की थी, खोज की थी। ठीक है, ये हो गया वैज्ञानिक का नाम, ये हो गया वैज्ञानिक का नाम। तो इस तरह।
कीजिए लाइक और इसी तरह की वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। Thank you.